नमस्कार दोस्तों, छठ महापर्व की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं एवं अभिनंदन दोस्तों। दोस्तों आज छठ महापर्व का दूसरा दिन है, जिसे हम एक बहुत ही पवित्र शब्द जिसे खरना से संबोधित करते हैं। चूँकि हमारे घर पे छठ महापर्व हो रहा है दोस्तों, तो हमारी धर्म पत्नी और हमारी बहन दोनों मिलकर इस महापर्व को कर रही हैं। दोनों फास्टिंग में हैं दोस्तों और खरना की प्रसाद की तैयारी चल रही है दोस्तों। इस समय छत के ऊपर दूध उबाला जा रहा है दोस्तों, जिससे खीर बनाया जाएगा। शाम का जो प्रसाद है दोस्तों, खरना महापर्व की जो बहुत ही पवित्र और शुद्धता से तैयार किया जाता है दोस्तों। जैसा कि आप देख रहे हैं दोस्तों, हमारी सिस्टर और धर्मपत्नी दोनों मिलकर इस महाप्रसाद को बना रही हैं, बहुत ही पवित्रता और शुद्धता के साथ। जैसा कि आप सभी लोग देख रहे हैं दोस्तों, इस छठ महापर्व में बिहार और झारखंड और यूपी की एक महान महापर्व कह सकते हैं दोस्तों, जो कि हमारी आत्माओं में बसी हुई है छठ महापर्व, जिसे हम अपने आप को तो भूल सकते हैं दोस्तों, लेकिन छठ महापर्व को नहीं भूल सकते हैं दोस्तों। दोस्तों देख सकते हैं किस तरह तैयार किया जा रहा है खरना की प्रसाद। और दोस्तों यात्रा में बने रहें, सपोर्ट करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें दोस्तों। और ये हमारी धर्म पत्नी है पुष्पा, जो कभी नहीं झुकती है। पुष्पा नहीं झुकेगी दोस्तों। बीच बीच में हमारी नोक झोंक होते रहती है। मैं इसे अभी छेड़ रहा हूँ, बट वो कुछ नहीं बोल रही है दोस्तों। बहुत ही शांत स्वभाव की हमारी पुष्पांजलि बैठी हुई है। चावल को चुना जा रहा है दोस्तों महाप्रसाद तैयार करने के लिए, जैसा कि आप सभी लोग देख रहे हैं। चूँकि वो फास्टिंग में है दोस्तों और प्रसाद बनाते समय ज़्यादा बोला नहीं जाता है दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, नई ईंट पे तैयार किया जा रहा है दोस्तों खरना का महाप्रसाद, और ये दूध उबाला जा रहा है दोस्तों। जैसा कि आपको पता ही होगा कि खरना महा का महाप्रसाद आम की लकड़ी से तैयार होती है दोस्तों। धन्यवाद दोस्तों, यात्रा में बने रहें।